Welcome back guys to my YouTube channel. My name is Durga. You are visiting Durga reaction में। तो आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है मौलाना साहब जी से वीडियो की Ajmer Sharif जाने वाले बातें ध्यान से सुन ले। तो देखते हैं क्या बताते। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। So don't wasting any time, let's get watch it start.
लोग मुझे कहा करते हैं Ajmer Sharif होए हैं, कईयों ने कहा Kaliyar Shareef होए हैं, तो लोग गए जाके बस एक झाड़ू सिर पे मरवाया। लोग कहते हैं देवबंदी वलियों की नहीं मानते। अगर कोई बंदा किसी वली के मज़ार पर गया, अगर किसी ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के मज़ार की ज़ियारत की है। चलते चलते तुम्हें एक बात बता दूं, बहुत सारे लोग उस बैठे होंगे वैसे भी मेरे दोस्त, कई लोग मुझे कहा करते हैं Ajmer Sharif होए हैं, मैं गया कई बार,
सही में।
एक दो दफ़ा गुजरात जाते हुए भी रास्ते में रुका, जाके फातिहा पढ़ी। मुझे कई लोगों ने पूछा Ajmer Sharif होए हैं, कईयों ने कहा सरहंद शरीफ चलें जुमेरात को, कईयों ने कहा Kaliyar Shareef होए हैं, कश्मीर में दरगाह हज़रत बल और बड़ी बड़ी दरगाहें हैं। तो मेरे मेरे पारिवारिक दोस्तों ने कई बार मुझे पूछा कि चलें उस्मान भाई, मैं चलो।
सही में।
वो कहता पंजाबी च ना ना फतवियां विच फसा सानू, कोई यार दी गल सुना सानू। जाने में तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जो जाते हैं उनको बात ही नहीं पता कि होता क्या है जाने के बाद। फिर
हम्म
औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह वली था अल्लाह का, Ajmer Sharif गए फातिहा पढ़ने के लिए, दरवाजे पे चढ़ रहे थे, बहुत मांगने वाले बैठे थे, तो उनको पता लग गया बादशाह आ रहा है मुल्क का। तो चलते चलते जब सीढ़ियां चढ़ रहे थे, एक फ़कीर, बड़े चालू भी होते हैं फ़कीर, उसने औरंगजेब का लिबास पकड़ लिया, कहने लगा बादशाह बीस साल से यहाँ बैठा हूँ, अंधा हूँ आंखों से, और मेरा कुछ बना दे।
हम्म
औरंगजेब ने उसे दोनों बाजू पकड़ के खड़ा किया, पूछा अच्छा बीस साल हो गए यहाँ? फरमाया हाँ जी बीस साल हो गए। उसने सोचा बादशाह को रहम आ गया, अब मुझे कोई जागीर दे देगा, कोई अशरफियों का थैला दे देगा। तब बीस साल हो गए यहाँ का Ajmer Sharif में, आंखों से नज़र नहीं आता? हज़रत नज़र नहीं आता, ख्वाजा के दरबार पे बैठा हूँ, बीस साल हो गए। अपने दो गनमैन बुलाए सिपाही, फरमाया अंदर जा रहा हूँ, सलाम पेश करके जितनी देर बाद आऊँ, अगर तो इसकी आंखों की रोशनी लौट आए तो ठीक है, वरना मुझे वापसी आता देख के इसकी गर्दन उतार दी जाए।
हाँ भाई।
औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह अंदर गए। वो हमारी तरह फातिहा पढ़ने वाले तो लोग नहीं थे ना पहले, आजकल तो लोग गए जाके बस एक झाड़ू सिर पे मरवाया और जाते ये भी नहीं पता पाक हैं नपाक हैं, गुसल किया नहीं किया, नमाज फजर की पढ़ी नहीं पढ़ी, बस गए।
सही में।
जो अल्लाह के वली जब वलियों के पास जाते हैं तो उनकी बात और होती है कुछ। तो औरंगज़ेब रहमतुल्लाह अलैह जब गए अंदर, काफ़ी वक्त बाद आए इधर, ये बाहर रो रो के दुआएं कर रहा कि या अल्लाह बादशाह आया हुआ है, रोशनी है नहीं आंखों की, बीस साल हो गए ख्वाजा के बाहर बैठे हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके अपने इस वली की तुफैल या तो आप मुझे आंखों की रोशनी दे दे, नहीं तो ये तो मेरी गर्दन आज मार ही देगा। आप पढ़ें फतावा आलमगीरी को, लिखा है कि औरंगज़ेब जब बाहर आया, आने से पहले उसके सारे तब्क रोशन हो गए, अल्लाह ने दुआ भी सुन ली और उसको नज़र भी आने लगा। है जनाब, औरंगज़ेब ने उसके कंधे पे हाथ रख के कहा था कि अल्लाह जो आते हैं इनकी नीयतें खुद ख़राब होती हैं और इल्ज़ाम अल्लाह और उसके वलियों पर देते हो कि हमारी दुआ कबूल नहीं हुई।
ओ भाई सही में।
मैं बताता हूँ आपको मसला। लोग कहते हैं देवबंदी वलियों की नहीं मानते, कौन कहता नहीं मानता? मैं मुजद्दिदी हूँ, कादरी हूँ, मौलाना शाह अब्दुल कादिर लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह की सातवीं नस्ल में हूँ। हमारा सिलसिला नक्शबंदिया कादरिया मिर्ज़ा ताहिर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह से लेके और मुजद्दिद अल्फ़सानी तक, फिर मुजद्दिद अल्फ़सानी से शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी तक, और फिर शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी थे सैयदना अबू बकर सिद्दीक तक पहुँचता है। सुनो मसला, अगर कोई बंदा किसी वली के मज़ार पर गया, अगर किसी ने ख्वाजा मईनुद्दीन चिश्ती के मज़ार की ज़ियारत की है, अगर किसी ने इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल्फ़सानी की मज़ार पे ऊपर फातिहा पढ़ी है और फातिहा पढ़ने के बाद भी बेनमाजी है, तो पहले वो सिर्फ अल्लाह का मुजरिम था, पहले वो सिर्फ रसूलुल्लाह का मुजरिम था, अब वो क़यामत वाले दिन ख्वाजा अजमेरी का भी मुजरिम होगा।
हम्म।
ये नहीं बताया किसी ने। अब ये वहां वली के मज़ार पर जाने वाला, अरे वो वली ऐसे नहीं बन गए, उन्होंने जिंदगी नशावर कर दी रसूलुल्लाह की इताअत में।
सही में।
अब अगर अजमेर जाने वाला, सरहंद जाने वाला, हजरत बल जाने वाला अपने वली के रोज़े पर हो के और उसके आगे फातिहा दुरूद पढ़ के और वहां पर सलातो सलाम पढ़ने के बाद अल्लाह से बेवफाई करता है और फिर उसको मुअज़्ज़िन की अज़ान नहीं सुनती और फिर उसको रसूलुल्लाह का हुक्म याद नहीं रहता, तो पहले सिर्फ अल्लाह और रसूलुल्लाह का मुजरिम था, अब क़यामत वाले दिन अल्लाह के वलियों का भी मुजरिम होगा।
सही में।
वो भी साथ में पकड़ के कहेंगे या अल्लाह ये बंदा नहीं छड़ना, इन्हें साडे नाल भी धोखा किया है। ऐदा ही थोड़ी गड्डी चलती है, वो अल्लाह दे यार है।
बात पल्ले पड़ गई नहीं, चलो उठाओ गाड़ी सरहंद चले। मैं तो कहता हूँ रोज जाइए, लेकिन करीना बदल के आइए जिंदगी का। इसलिए अपने दिल के अंदर इस बात को ठान लें कि हमने रसूलुल्लाह की इताअत करनी है।
सही में।
वलियों का एहतराम उनकी बातों को मान कर होता है। यही तो बैतुल्लाह की अज़मत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है कि देख लो, आप बीस दफ़ा अजमेर जाते हो, जैसे जाते हो वैसे ही आते हो। रास्ते में गाने सुनते गए, गाने सुनते ही आते हो। हाजी को देखो, हज करने के लिए निकलता है, लोगों से माफिया मांगता हुआ जाता है। अल्लाह के घर का मुकाबला कायनात की कोई इमारत नहीं कर सकती, कोई इमारत नहीं कर सकती अल्लाह के घर का मुकाबला कायनात की।
सही में।
अल्लाह के घर की तरफ जब बंदा जाता है, माफिया मांगता जाता है, और जब आता है तो वापस गर्दन का सरिया निकाल के आता है। फिर सारी जिंदगी लोगों के साथ मोहब्बत ही बांटता गुजार देता है। दुआ कीजिए अल्लाह ताला मुझे भी और आप सबको भी इन बातों पे अमल की तौफीक अता फरमाए।
सच में कितने अच्छे से बताया इन्होंने कि Ajmer Sharif जान जाते तो इन बातों का ध्यान रखें, हम जाते तो हमारे अंदर ईमान अच्छा रहना चाहिए, हम अच्छे दिल से करें, जो भी करें, कुछ भी करें, अच्छे दिल से करें। जब हम अच्छे से दिल से करेंगे, जब हम हमारा ईमान अच्छा रहेगा तो अल्लाह ताला हमारी बात क्यों नहीं सुनेंगे, सुनेंगे ज़रूर सुनेंगे। लेकिन आजकल के लोगों का ईमान सही में घट गया है। काफ़ी लोग मतलब काफ़ी लोग हैं जिनका ईमान बहुत अच्छा है, जो अल्लाह ताला के लिए लगे रहते हैं, उनके बात में लगे रहते हैं, सच्चे दिल से सोचते हैं। लेकिन आजकल जो फैशन चल गया है, मतलब ये फैशन वगैरह वो सब उस चीज़ों में सब भूल गए हैं और अल्लाह ताला को भी भूलते जा रहे हैं। तो आ, अल्लाह ताला को मत भूलिए, उनकी इबादत में लगे रहिए, उनका सजदा करिए, सच्चे दिल से ईमान लाइए, अपने अंदर ईमान लाइए। आप अपने अंदर ईमान लाएंगे तभी अल्लाह ताला आपकी सुनेंगे। और आप दूसरों को ऊपर मतलब दया करिए, दूसरों की मदद करिए, सहायता करिए। जो नबी आए थे, हम मतलब जो नबी आए थे पहले, उन्होंने लोगों की मदद की, लोगों की दर्द तकलीफ़ को समझा, उन्होंने लोगों के लिए अपने ऊपर इतने अत्याचार सहे, अपने ऊपर इतने मतलब उन्होंने कितने दर्द सहे। जो नबी थे, कि जितने भी नबी आए हैं, उन्होंने इतने अत्याचार सहे लोगों के लिए ही, लोगों की भलाई के लिए ही। लोगों ने उनके ऊपर इतने अत्याचार किए, फिर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा और उन्होंने लोगों की भलाई करनी ही जारी रखी। तो इसमें बहुत ही अच्छा बताया। आप लोग बताना कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग मेरे चैनल पर न्यू है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलना। बेल आइकन पर क्लिक कर देना, जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसी तरह आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट मेरे चैनल पर बनाए रखना, जैसे आपने शुरू से सपोर्ट किया वैसे आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.